नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए ज़्यादा बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होती है। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। चलिए दोस्तों, आज हम सभी सीरस के बारे में जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसका पेड़ बहुत बड़ा होता है। सड़कों के किनारे तथा गांव में, जंगलों में यह बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इसके फूलों में सुगंध आती है। इसकी फलियां पककर जब सूखने लगती है तो बीज बिखर जाते हैं। जब मौसम में फूल फलियां लगी हो तथा इसके फूल, बीज और छाल इकट्ठे करके रख ले। सरलता से मिलने वाले सीरस के छिलके फूल बीजों से अनेक रोगों को ठीक किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, सिर दर्द यानी कि यदि आपके आधे सिर में यदि दर्द हो रहा हो, यदि सिर दर्द सूर्य से आरंभ होकर सूर्य ढलने के साथ कम हो तो सीरस के ताज़ा पांच फूल गीली रुमाल में लपेटकर सूर्य उगने से पहले उसे सूंघते रहें, सिर दर्द आपका नहीं होगा। इस प्रकार एक हफ्ते तक फूल सूंघते रहें। आधे सिर का दर्द जुकाम बिगड़ने से भी होता है। नज़ले का पानी जम जाता है और दर्द करता है। जब यह जमा हुआ पानी निकल जाता है तो आराम मिल जाता है। इसके लिए सीरस के बीज, सीरस की छाल, सीरस के फल, इन तीनों को पीसकर अलग-अलग शीशे में भरकर रख ले। जब आधे सर में जुकाम के कारण दर्द हो, विवर प्रदा हो, बीज या छाल गूदा कोई भी एक सूंघे, जमा हुआ जुकाम का पानी निकलकर सिर दर्द ठीक हो जाएगा। पिसे हुए फूलों को पानी में गूंदकर लेप करें। जी हाँ दोस्तों, जिस में दर्द हो उसी नथुने से सूंघे और उसी की ओर लेप करें। इन तीनों में से आप कोई सा भी प्रयोग में ला सकते हैं। अगर आपको उल्टी हो रही हो तो पीसे हुए सीरस के बीज आधा चम्मच एक कप पानी में डालकर उबालकर छान ले। इसमें एक चम्मच शहद मिलाकर हर आधे घंटे से पिए, उल्टी आनी बंद हो जाएगी। खुजली हो, दाग हो तो सीरस की छाल को पानी में पीसकर दाग पर हर रोज सुबह शाम दो बार लेप करें। इससे फूलों को पीसकर किसी भी शरबत में एक चम्मच मिलाकर पिए, इससे रक्त शुद्ध होगा और दांत मिट जाएंगे। अगर आपको कब्ज है तो कब्ज रहती है तो पेट कठोर रहता है तो 30 ग्राम सीरस के बीज, 30 ग्राम हरड़ और 10 ग्राम काला नमक सब चीज़ों को मिलाकर पीस लें। इसकी एक चम्मच शाम को खाना खाने से दो घंटे पहले गर्म पानी से 10 दिन तक रोज उसे ले और आपकी कब्ज ठीक हो जाएगी। गला बैठ गया हो तो सीरस की छाल और हल्दी दोनों पीसकर तेल में सेक कर गले पर रेप कर कर रुई लगाकर पट्टी बांधकर रात को सो जाएं। प्रातः गला सूख जाएगा। पीती सीरस के पत्तों को पीसकर जहाँ पीती निकली हो वहाँ लेप करें।
एक चम्मच पीसी हुई सीरस के फूल, एक चम्मच शहद मिलाकर के चाटें, आपकी पीती ठीक हो जाएगी। जलोदर, सीरस की छाल को कूटकर पाँच चम्मच एक गिलास पानी में उबालें, फिर छानकर पिएं। इस प्रकार सुबह शाम आप हर रोज पिएंगे तो जलोदर में आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा। मुख सौंदर्य, नित्य सीरस के फूलों को पीस करके चेहरे पर लेप करें, चेहरा निखर उठेगा, मुहासे दाग धब्बे सब मिट जाएंगे। यह प्रयोग कम से कम एक महीने तक आपको करना है। अगर आपका दांत दर्द कर रहा हो या दांतों में छेद हो गया हो, यदि आपके मसूड़े भी दर्द कर रहे हो तो 100 ग्राम सीरस के बीज और 40 ग्राम काली मिर्च पीस कर बारीक मंजन बना लें और हर रोज़ उसी से मंजन करें। दिन में आपको दो बार इस मंजन का इस्तेमाल करना है तो आपका दांत का दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दांतों का हिलना, दांतों में ठंडा गर्म लगना, कभी-कभी दांतों में ठंडा पानी या कोई भी गर्म चीज लगने से टीस उठती है। ठंडी गर्म चीज खाना कष्ट उस्तक हो जाता है। 50 ग्राम सीरस की छाल दो गिलास पानी में उबाल लें। एक गिलास पानी रहने पर उसे छान कर गरम गरम पानी से कुल्ला करें। ठंडा गरम लगना आपका बंद हो जाएगा। हिलते दांत मजबूत हो जाते हैं। यदि सीरस की छाल पीसकर हर रोज मंजन करें तो यह भी आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होगा। मर्दाना शक्ति की कमी, शुक्राणुओं की कमी, सीरस की छाल और फूल समान मात्रा में पीसकर एक महीने तक हर रोज एक चम्मच सुबह शाम गर्म दूध से फंकी लेने से वीर्य गाढ़ा होकर मर्दाना शक्ति बढ़ जाती है तथा शुक्राणुओं की संख्या भी बढ़ जाती है। अगर आपको पीलिया है तो सीरस की छाल पीसकर दो चम्मच एक कटोरे में रात को भिगो दे। प्रातः इसे छान कर हर रोज भूखे पेट पिए, आपको बहुत ज्यादा लाभ होगा। पेशाब बंद हो गया हो तो सीरस के फूल पीसे हुए दो चम्मच, मिश्री दो चम्मच, दोनों को पीसकर एक गिलास पानी में घोलकर पिए, पेशाब खुलकर आएगा। अगर आपको बवासीर हो, रक्तस्रावी बवासीर हो तो सीरस के बीज बहुत ज़्यादा बारीक पीसकर तेल में मिलाकर चार दिन रखें, फिर इस तेल को गर्म कर कर छान लें। यह तेल नित्य मस्सों पर लगाए, मस्से सूख कर गिर जाएंगे। 100 ग्राम सीरस के बीज और 50 ग्राम मिश्री दोनों बारीक पीस लें। इसके दो चम्मच नित्य चार बार ठंडा पानी से फंकी लें, बवासीर का रक्त स्राव रुक जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो एक नए टिप्स के साथ। मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही और वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती है।